नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भारत ने एक ऐसा कदम उठाया है जिसने सभी को चौंका दिया है, क्योंकि किसी ने भारत से ये उम्मीद तो नहीं की थी। स्पेशली इसराइल की ही मैं बात कर लूं तो इसराइल को भी ये उम्मीद नहीं थी कि भारत उसके फेवर में ये कर सकता है, क्योंकि अभी तक अगर आप देखें गाजा इसराइल की जो लड़ाई हुई है उस दौरान भारत का हल्का सा झुकाव यहाँ पर फिलिस्तीन की तरफ देखा गया है, लेकिन अब भारत ने एक बड़ा मोमेंटम शिफ्ट किया है इसराइल की तरफ। दरअसल जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जब से गाजा का कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ था तब से और उसके ख़त्म होने के बाद से ही लगातार जो एंटी इजराइल फोर्सेस हैं, खासकर कि अरब देश, पाकिस्तान और चीन और रूस, ये सारे देश मिलकर ये कोशिश कर रहे थे कि किसी तरीके से संयुक्त राष्ट्र के जो प्रतिबंध हैं वो लागू करवा दिए जाएं इसराइल पर। तो इसीलिए पिछले हफ्ते ये लोग एक प्रस्ताव लेकर गए थे सिक्योरिटी काउंसिल में, जिस पर इसराइल पर चर्चा होनी थी, लेकिन वहां बैठा था अमेरिका। अमेरिका ने ना तो बातचीत होने दी, ना ही इसराइल पर कोई प्रतिबंध लगने दिए। ऐसे में ये सभी देश पिछले एक हफ्ते से ये दिमाग लगा रहे थे कि कैसे इसराइल को फंसाया जाए, कौन सा रास्ता चुना जाए। तो इन्होंने चुना मानवाधिकार का रास्ता। दरअसल यूनाइटेड नेशन की जो ह्यूमन राइट काउंसिल है, यूएनएचआरसी, वहां पर ही एक प्रस्ताव लेकर आए। प्रस्ताव में यह था कि इसराइल ने गाजा में की है भारी बमबारी और वहां पर सिविलियन मारे गए हैं, इसको लेकर इसराइल पर एक इंक्वायरी बिठाई जाए और उसके बाद इसराइल पर लगाए जाए कठोर प्रतिबंध। और देखिए कहीं ना कहीं जो एंटी इसराइल फोर्सेस हैं, यानी कि अरब देश, चीन, रूस और पाकिस्तान, इनके लिए ये रास्ता काफ़ी आसान है। क्यों? क्योंकि अमेरिका जो इनकी राह का हमेशा से सबसे बड़ा रोड़ा रहा है, वो यूएनएचआरसी यानी कि United Nation Human Right Council का सदस्य है ही नहीं। तो ऐसे में ये रूस चीन के लिए खास करके एक बड़ा गोल्डन चांस था। ये प्रस्ताव लेकर आए। आज इस पर वोटिंग होनी थी और भारत को भी इसमें वोटिंग करनी थी। सभी को पता था कि जी भारत तो यहाँ पर फिलिस्तीन का ही साथ देगा, क्योंकि भारत ने पिछले एक हफ्ते में जो स्टेटमेंट दी थी गाजा में बमबारी को लेकर, उससे सभी को यही लग रहा था। इसके अलावा भारत पर काफ़ी प्रेशर भी था, जो छप्पन इस्लामिक कंट्रीज हैं इनका प्रेशर था। इसके अलावा 24 जो यूएनएचआरसी के भारत के साथी सदस्य देश हैं उनका भी काफ़ी प्रेशर था भारत पर। ऐसे में सभी को यही भरोसा था कि भारत तो यहाँ पर फिलिस्तीन के साथ ही जाएगा, लेकिन भारत ने यहाँ पर सभी को चौंका दिया है। स्क्रीन पर आप देखिए, भारत ने इस वोटिंग में किया है एब्सटेन, यानी कि भारत ने रिफ्यूज कर दिया है कि हम इजराइल के खिलाफ यहाँ पर वोटिंग नहीं करने वाले। और ये बहुत बड़ी बात है, वो इसलिए क्योंकि आप ये देखिए कि बहुत सारे ऐसे देश हैं जो अमेरिका के एलाई हैं, क्रिश्चियन देश हैं, उन्होंने भी इजराइल के खिलाफ वोट दिया है। जो येस में है ना, जो वाई में है ग्रीन कलर में, इसका मतलब ये इजराइल के खिलाफ हैं। जो रेड कलर के हैं ये हैं इजराइल के साथ, और जो ए दिख रहा है ना एब्सटेन, इन्होंने वोटिंग ही नहीं की। तो देखिए इसमें से मैं दो बहुत ही खास नाम आपको गिनवाऊंगा, फिलीपींस और मैक्सिको। दोनों के अमेरिका के साथ बहुत ही अच्छे रिलेशन है, इसके बावजूद इन्होंने इसराइल के खिलाफ वोट दिया है।
इसके अलावा मैं आपको नाम गिनवाऊं, यहाँ पर देखिए अर्मेनिया का सबसे शुरू में, अर्जेंटीना का, क्रिश्चियन देश है, इनसे उम्मीद की जाती है कि ये इसराइल का साथ देंगे, लेकिन उसके बावजूद ये इसराइल के खिलाफ गए हैं। तो ऐसे समय में भी भारत ने यहाँ पर एब्सटेन कर दिया, ये बड़ी राहत की बात है इसराइल के लिए, क्योंकि अगर जरा सोचिए कि सारे के सारे देश ही यहाँ पर इसराइल के खिलाफ हो जाते और भारत जैसा देश जो इतनी बड़ी डेमोक्रेसी है वो भी खिलाफ हो जाता, तो इसराइल के ऊपर आता बहुत ही हैवी प्रेशर। भारत ने कहीं ना कहीं वो प्रेशर इसराइल के कंधों से कम कर दिया है। हालांकि इसराइल के खिलाफ जो प्रस्ताव है चौबीस बाई नौ से पास हो चुका है। इससे क्या होगा, अब इसराइल के ऊपर इन्वेस्टिगेशन की जाएगी, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में चलेगा यह मामला कि क्या इसराइल ने वार क्राइम कमिट किया है। अगर ये हाँ हो जाता है वहाँ पर कोर्ट में कि हाँ जी इसराइल ने किया है, बहुत सारे इनोसेंट लोगों को मारा है, तो जो कोर्ट है वो ये कहेगी इसराइल से कि आप अपने जो कमांडर्स हैं, सेना के जो अधिकारी हैं, उन पर लगाइए प्रतिबंध। लेकिन क्या इसराइल ऐसा करेगा? बिल्कुल नहीं। लेकिन हाँ, इसराइल पर डिप्लोमेटिकली प्रेशर बहुत ही ज़्यादा आएगा। लेकिन इसराइल वर्ल्ड प्रेशर को कैसे हैंडल करता है ये बात हम सभी लोग जानते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं भारत ने इसराइल को एक राहत की सांस दी है कि जी हाँ, भारत अब भी इसराइल के साथ है और इसराइल की केयर करता है। हालांकि आपका क्या मानना है इस पर कमेंट करके बताना, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को शेयर भी करना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.